अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं keema और आलू की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने लिया हुआ है हाफ़ के जी keema और आलू, और ये हाफ़ के जी प्याज हैं छोटे साइज़ के, जिसको हमने रफली कट कर लिया है। और ये कुकर, इसमें हमने हाफ़ कप तेल रखा है और तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम कुछ खड़े मसाले शामिल करेंगे। ये तेल गर्म हो गया है तो इसमें हमने दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और तेज़ पत्ता शामिल किया है और कुछ सेकंड इसको पकाएंगे। उसके बाद हमने जो प्याज कट कर रखा था वो शामिल किया और इसको भी हमें बिल्कुल गोल्डन फ्राई नहीं करना है, बस इसके थोड़े से गल जाने के बाद हम आपको दिखाते हैं। तो जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक हम आलू को कट कर लेते हैं। हमें ज़्यादा, हमने मीडियम साइज़ के आलू लिए थे तो इनको बीच से बस दो दो टुकड़े कर रहे हैं, इसी तरीके कट कर लेंगे। तो ये हमने आलू कट कर लिया और इधर अभी प्याज फ्राई नहीं हुआ है, हमें हल्का थोड़ा सा गलाना है प्याज को, गोल्डन नहीं करना है। तो जब तक प्याज हो रहा है तब तक हम ये धनिया कट करके रख देते हैं। धनिया इस तरीके से कट करके रखने से, इस तरीके से आप कट कर लें और इसको एयर टाइट डिब्बे में रख दें बंद करके, फ्रिज में स्टोर करके, तो धनिया जल्दी ख़राब नहीं होती है, चार से पाँच दिन आराम से चल जाती है। तो ये हम कट करके रख दे रहे हैं। तो ये देखिए प्याज हमें जितना गलाना था उतना हो गया, मैं गोल्डन फ्राई नहीं करना था, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें keema शामिल कर रहे हैं, जिसे हमने अच्छे से धो के छान लिया था पानी से, और इसको भी हम भूनेंगे दो से तीन minute medium to high flame पर, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और इसकी स्मेल भी चली जाए, ये अच्छे से भुन जाए। तो ये आप देख रहे हैं इसने अपने कलर चेंज कर दिया है।
ये देखिए, इस तरीके से चलाते हुए हमने दो से तीन मिनट भुना है और अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे वन टेबल स्पून भर कर। तो ये हम टीस्पून से रख रहे हैं, जो कि तकरीबन वन टेबल स्पून था। तो वन टेबल स्पून भरकर हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल किया है और इसको भी हम भून लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से भुन जाए। ये हमने दो मिनट तक इसको भुना है। अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले शामिल कर रहे हैं इसे। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। नमक मिर्च आप अपने जायके के मुताबिक ही रखिएगा। और वन टीस्पून इसमें हमने हल्दी पाउडर शामिल किया। और हाफ़ टी स्पून हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसमें नमक शामिल किया। तो आप नमक मिर्च अपने हिसाब से रखिएगा। और इनको हम चलाते हुए दो मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर भूनेंगे। इसमें हम हाफ़ कप पानी शामिल करेंगे क्योंकि ये पाउडर मसाले इसमें हमने रखे हैं ताकि ये अच्छे से मसाले भुन जाएं। तो ये करीब आधा कप पानी था जो हमने इसमें रखा है और इसके साथ हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे दो से तीन minute medium to high flame पर। ये देखिए इसी तरीके से। और इसमें हम थोड़ी सी हरी मिर्च भी शामिल कर रहे हैं, तो आप उसी हिसाब से रखिएगा। मिर्च हमने लाल मिर्च भी शामिल करी है और हरी मिर्च भी। तो इस तरीके से हम कट करके ये हरी मिर्च कट चुकी है। तो ये हमने इसमें शामिल कर दिया है हरी मिर्च और मसाला भी भुन गया है।
ये आप देख सकते हैं मसाले के साथ कीमा अच्छे से भुन गया है। और इस वक्त मसाला भूनते वक्त में ही हमें दही शामिल करनी थी, लेकिन दही आज हमारी घर में ख़त्म हो चुकी थी क्योंकि हम घर की ही दही इस्तेमाल करते हैं, तो हमने बाहर से लाने के लिए भेजा हुआ है, तो अभी दही आ नहीं पाई है, तो हम दही बाद में इसमें शामिल करेंगे। और अभी हमने इसमें तकरीबन दो कप के करीब हमने इसमें पानी शामिल कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं हमने पानी इसमें शामिल कर दिया है और अच्छे से इसको मिला देते हैं। और अब हम इसमें गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे। हम मिर्च या मसाला जो भी होता है ज़्यादातर घर का ही इस्तेमाल करते हैं बना हुआ, तो ये हमने वन टीस्पून इसमें घर का बना गरम मसाला पाउडर शामिल किया है और इसको अच्छे से मिला देंगे। और इसके बाद हम इसको कवर करके पकने देंगे। तो अब हम इसके लिड लगा करके दो सीटी आने तक हाई फ्लेम पर पकने देंगे और उसके बाद पाँच मिनट तक हम स्लो फ्लेम पर इसको पकाएंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे ताकि कीमा गल जाए और आलू हम बाद में बनाएंगे। तो ये आप देख रहे हैं सीटी आ गई है और गैस का फ्लेम दो सीटी के बाद हमने स्लो कर दिया और हमने इसको पाँच मिनट पकने दिया। और इधर अम्मी चावल बना रही हैं, तो अम्मी ने चावल भी रख दिया बनने के लिए। ये अरवा चावल है, हमारे यहाँ अरवा चावल कम खाया जाता है लेकिन कभी-कभी बन जाता है सबकी फरमाइश पर। तो ये चावल बन रहा है और पाँच मिनट बाद हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और कुकर को हमने साइड कर दिया था ताकि उसकी गैस आ, हो जाए बाहर। फिर उसके बाद हम दिखाते हैं कीमा गला की नहीं।
और इधर ये चावल भी लगभग हो गया था तो अम्मी ने इसको दम पर रख दिया है। और ये देखते हैं कुकर हमने खोला तो कीमा अच्छे से गल चुका था और दही भी आ गई थी तो हमने इस वक्त में दही शामिल करी है कीमा गलाने के बाद। लेकिन जब आपके पास हो तो आप जब मसाला भून रहे हो उसी वक्त इसमें दही शामिल करिएगा। तो हम दही के साथ इसको अभी पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर कुक होने देंगे। उसके बाद हम इसमें आलू शामिल करेंगे और आलू के साथ इसको पकाएंगे। कीमा हमारा गल चुका है तो हमें अब ज़्यादा पकाना नहीं पड़ेगा, बस आलू हमें गलाने पड़ेंगे। तो इसको पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं दही डालने के बाद। तो अब हम इसमें आलू रख के और इसको हम बनाएंगे, इसको गलाएंगे। तो अब हम इसकी लिड लगा करके फिर से इसको हम दो सीटी लगा करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये हमने इसका ढक्कन लगा दिया है और दो सीटी आने तक हम इसको पकाएंगे हाई फ्लेम पर और दो सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और इधर भी चावल भी हो चुके थे, दम पे लगे हुए थे, तो अब ये रेडी हो गया है। तो अब चावल भी तैयार हो गया है। ये देखिए इसकी सीटी हो चुकी है, दो सीटी हो गई है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको ठंडा होने के बाद दस मिनट बाद खोलेंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं और अब हम इसको खोलते हैं और आप ये देख सकते हैं माशाल्लाह कितनी अच्छी रंगत आई है, बहुत अच्छी रंगत आई है और इसका तेल भी अब दिखने लगा है और कीमा अच्छे से गल गया था, आलू भी गल चुके थे। तो अब इसको आप गर्मा गर्म सर्व करें। बहुत मज़ेदार कीमा बनता है keema aloo इस तरीके से। तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो इसे like करिएगा, फैमिली फ्रेंड में share करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये हम गर्मा गर्म सर्व कर रहे हैं।
और ऊपर से इसमें आप धनिया, हरी मिर्च से सजा कर इसको सर्व करें। ये देखने में जितना बेहतरीन लग रहा है, खाने में उससे कई गुना ज़्यादा मज़ेदार है। तो प्लीज़ आप इसे like और शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।